साथ शुरू करते हैं माखनलाल जी, जहाँ सुप्रिया जी ने जो सवाल किया था वहीं से शुरुआत करेंगे। क्या किया उसके बाद? जब रिहाई हो गई तो वीर सावरकर ने ऐसा क्या किया था जिससे हम ये माने कि दया याचिका की जो दलील आप दे रहे हैं कि वो वापस योगदान देना चाहते थे वापस आकर देश की स्वतंत्रता के लड़ाई।
पहली बात तो मैं जरा यहाँ झूठ जो बोला गया उसको हिस्टोरिकली करेक्ट कर दें। सुप्रिया जी ने भी कहा और आदरणीय अतुल जी ने भी कहा कि दो राष्ट्र का सिद्धांत 1934 में जिन्ना और सावरकर ने रखा।
मैंने ये नहीं कहा मैंने कहा सैंतीस में उन्होंने रखा।
रिकॉर्डिंग वापस करवा दूँगा, हमें झूठ मत बताइए। मैं रिकॉर्डिंग वापस कर... देखिए, I am historian, I have been professor for 45 years, recording I will, हम झूठ नहीं बोलते।
That's very good sir I respect you.
1934 में कहा कि जिन्ना और सावरकर ने किया। मैं इसको रिकॉर्ड पे करेक्ट करना चाहूँगा कि द्वि राष्ट्रवाद सिद्धांत सबसे पहले अठारह में मेरठ की स्पीच में सर सैयद अहमद खान ने कहा, Hindus and Muslim are two distinct nation, they can not live together.
अल्ताफ Altaf Hussain Hali ने कविता लिखी 1870 में, हाली की कविता।
जी, हाली की कविता पे बाद में आते हैं। उसके बाद जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लोग थे उसको परसू करते रहे और एक बार पुनः, अभी आ रहा हूं, आ रहा हूं, अल्लामा, मेरा नाम दूसरा ही है।
यही सवाल तो अल्लामा इकबाल ने भी कहा।
उसके बाद 1930 में अल्लामा इकबाल ने मुस्लिम लीग का प्रेसिडेंशियल एड्रेस दिया उसी शहर में जहाँ मैं पैदा हुआ, इलाहाबाद। 1931 में लाहौर में दिया। उन दोनों ने, उन्होंने दो राष्ट्रवाद का सिद्धांत रखा, टोटल फिलोसफिकल कुरान के सैकड़ों एग्जाम्पल देते हुए कि Hindus and Muslims are two distinct nations, they can not live together.
ये सावरकर जी ने भी कहा था।
नहीं, सावरकर ने कहा नहीं, सावरकर हम, हम आ रहे हैं उस पे।
लिखा है लिखा है किताब में लिखा।
सावरकर ने उन्नीस सौ उनतालीस में जब जिन्ना ने ये मांग रखना शुरू किया तो सावरकर ने कहा कि आप सही कह रहे हैं कि हिंदू मुसलमान दो अलग राष्ट्र हैं, क्योंकि सर सैयद और अल्लामा इकबाल ने भी ये कहते चले आए। तो ये सिद्धांत सावरकर का नहीं है।
ठीक है, अब मेरे प्रश्न का जवाब।
सावरकर simply said yes you are right.
जी, अब मेरे प्रश्न का जवाब।
अब आपके प्रश्न पे आते हैं। सावरकर ने 1911 तक क्या कभी हिंदू संगठनों की बात की थी? आपने कहा था अतुल जी ने कि दो हिस्सों में करके देखने का, prison, before prison and after prison. मैं आफ्टर प्रिजन की बात कर रहा हूं। आफ्टर प्रिजन के बाद जो देश में पॉलिटिकल स्थितियां बनी हैं वो राजनीति को कम महत्व देकर वो वास्तव में सोशल फील्ड में गए, रिलीजियस फील्ड में गए। एंड ही वाज, आप लोगों को सरप्राइज होगा कि सावरकर वर्चुअली एथीस्ट थे, वो हिंदू धर्म नहीं मानते।